हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। आज की recipe है आलू का चोखा और ये सभी की फेवरेट होती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस recipe को। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, उससे आपको मेरी recipe आप तक पहुंचती रहेगी। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले आलू को उबाल कर छील लेना है और इस तरह से मैश कर लेना है। अगर आपके पास मैसर है तो मैसर से मैश करें, नहीं है तो हाथ से करें। तो आलू हमारी मैश हो चुकी है, तो अब हम करेंगे तड़का का काम। तो सबसे पहले कलछी चढ़ाएंगे और डालेंगे सरसों का तेल। तो आलू आपकी जिस हिसाब से है उस हिसाब से आप तेल डालें। तो तेल थोड़ा ही देना है। तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें हम डालेंगे जीरा और इसे अब हम जो है आलू में डाल देंगे, मैश किया हुआ आलू में। और इसे जब तक तेल थोड़ा ठंडा ना हो जाए तो दो मिनट आप रुक जाएं, नहीं तो तुरंत में हाथ जल सकती है। तो एक मिनट इसे ठंडा नहीं छोड़ देंगे। अब हम डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज और हरी मिर्ची और स्वाद अनुसार नमक और डालेंगे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। तो धनिया को पत्ता को अच्छा से धो लें और बारीक काट लें। और अब हम इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे। बस चोखा हमारी बनकर तैयार हो जाएगी और आप इस तरह बनाकर देखना, आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो ये देखिए हमारी चोखा तैयार है आलू का। तो आप इसे खिचड़ी के साथ, किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। राधे राधे फ्रेंड्स, अच्छी लगे तो शेयर करना।